दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए JMD news channel को और दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख पाए लेटेस्ट न्यूज वीडियोस सबसे पहले।
ट्रैफिक सिग्नल से लेकर मेट्रो और रेलवे स्टेशन तक हमें हर जगह एक ऐसा तबका दिखाई दे जाता है, जिनमें से कोई भगवान के नाम पर तो कोई अपने बच्चों को आगे लेकर आपसे भीख मांगने लगते हैं। उनके फटे कपड़े और सूरत-ए-हाल को देखकर बस इतना ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि बमुश्किल ही इनकी रोजी चल पाती होगी। इसलिए कई बार इन पर तरस खाकर हम कुछ पैसे इन्हें दे देते हैं, लेकिन अगर आप कभी jharkhand के चक्रधरपुर स्टेशन से गुजरे तो वहां आपको एक ऐसा भिखारी भीख मांगता दिख सकता है जो महीने के 3 लाख रुपए कमाता है। अगली लाइन सुनकर आप अपनी अलमारी में रखी डिग्री पर वापस ध्यान देने को मजबूर हो जाएंगे। कहीं ऐसा न हो कि आप उन्हें फाड़ ही डालें, क्योंकि बिना किसी डिग्री के 40 साल के छोटू बराइक चक्रधरपुर स्टेशन पर भीख मांगकर 3 लाख रुपए महीने तो कमा रहे हैं। छोटू का अपना बिजनेस भी है, वह कबाड़ के डिस्ट्रीब्यूटर हैं जिसका सामान वो ट्रेन में बेचते हैं। उनका बिजनेस का लेवल इतना ज्यादा है कि उन्होंने और कई लड़के भी काम पर रखे हुए हैं। इसके अलावा 5 घंटे की दूरी पर जिला सिमडेगा में उनकी एक बर्तनों की दुकान भी है, जिसकी देखरेख उनकी पत्नी करती हैं। उनकी पत्नी की बात से आपका ये जानना भी जरूरी है कि इस बिजनेसमैन भिखारी की एक नहीं बल्कि 3 पत्नियां हैं और छोटू अपनी कमाई की 3 लाख रुपए की आमदनी को इन तीनों में बराबर बांट देते हैं। इस खबर के बाद अपने करियर ग्राफ पर नजर डालने को मजबूर तो नहीं हो गए हैं, क्योंकि छोटू ने कारनामा ही ऐसा कर दिखाया है।